नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आप जो कि Driving License बनवाने जा रहे थे और आप सभी को पता है RTO में जाके आपको टेस्ट देना होता है, पर उसके लिए आप शेड्यूल बुक करते हो और मान के चलिए किसी भी कारण से आप उस शेड्यूल डेट पे अपना टेस्ट देने नहीं जा पाए या फिर टेस्ट देने गए थे पर किसी भी कारण से टेस्ट नहीं दे पाए, तो आप है जो कि बिना फीस दिए कैसे अपना है जो कि टेस्ट के लिए रीशेड्यूल कर सकते हो, पूरी इन्फॉर्मेशन आप सभी को इस वीडियो में मिलेगी। तो जिनका भी टेस्ट छूट गया है इस वीडियो को एंड तक देखिए, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अगर टेस्ट छूट गया है तो दोबारा बुकिंग करने के लिए आपको यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन कर लेना होगा। mpariwahan लिख के है जो कि आपको सर्च कर लेना होगा। तो mpariwahan लिख के आप जैसे ही सर्च करते हो, ये जो पहली वेबसाइट आपको दिख रही है इस पर ही आपको क्लिक करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट है, तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पे भी आप क्लिक करके यहाँ पे आ सकते हो। आपको यहाँ पे आना है ऑनलाइन सर्विसेज और नीचे आपको मिलेगा एक ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पर आपको है जो कि अपनी स्टेट सेलेक्ट कर लेनी होगी, जिस भी स्टेट से आपने Driving License के लिए अप्लाई कर रखा है। तो जैसे ही आप स्टेट सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर आप आ जाओगे डैशबोर्ड पे। ये पॉपअप आता है, इसका कोई काम नहीं है, आप इसे कट कर दोगे। तो यहाँ पर देखिए आपको काफ़ी सारे है जो कि ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो हमें है जो कि अपनी एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। सबसे पहले तो यहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर डालेंगे, आप डालोगे अपने एप्लीकेशन का नंबर और जो भी आपकी डीओबी आपने एलएल में डलवाई थी लर्निंग लाइसेंस में, वही डीओबी आपको यहाँ पे डाल देनी है। जो भी हो आप डीओबी अपनी इच्छा से यहाँ पे अपनी डाल दोगे। डीओबी डालने के बाद आप कैप्चा कोड यहाँ पे भर दोगे, जो भी कैप्चा कोड लिखा है, और उसके बाद आप सिंपली सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर दोगे।
तो जैसे ही आप सबमिट करते हो यहाँ पर देखिए
एप्लीकेशन आपकी ओपन हो गई है। आपके में भी कुछ इस टाइप से आपको अपनी एप्लीकेशन ओपन कर लेनी होगी। तो जैसे कि हम टेस्ट देने नहीं जा पाए थे, उस दिन कुछ अर्जेंट काम आ गया था, तो यहाँ पर देखिए आपके पास एक एसएमएस भी आ जाएगा। हो सकता है एसएमएस ना आए, हर किसी के पास नहीं आता है। तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट स्लॉट बुकिंग, इस वाले आपको है जो कि DL test slot booking, ये ऑप्शन दोबारा से है जो कि देखने को मिल जाएगा। तो इस पे ये जो कि आपको क्लिक कर देना होगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो, यहाँ पर देखिए आपको एंटर करना होगा अपना एप्लीकेशन का नंबर। तो यहाँ एप्लीकेशन नंबर आपको एंटर करना है और यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिख रहा है वो आपको है जो कि यहाँ पे फिलअप करना होगा अपना कैप्चा कोड। और कैप्चा कोड भरने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट का बटन दिख रहा होगा, इस सबमिट वाले बटन पे है जो कि आपको क्लिक करना होगा। तो सबमिट वाले बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते ही ये आ गई है आपकी एप्लीकेशन। तो जैसे कि हम एम सी डब्ल्यू जी यानी कि मोटरसाइकिल का हम लाइसेंस बना रहे थे, तो यहाँ पर सारी डिटेल्स आ गई है। आपको है जो कि इस ऑप्शन को है जो कि नीचे ट्रैक सेलेक्ट करना होगा। ट्रैक आप चूज़ कर लो, जिसमें जाना चाहते थे उसी में चले जाओ, बदलना चाहते हो तो बदल भी सकते हो।
तो यहाँ पर से जैसे ही आप ट्रैक चूज़ कर लोगे, उसके बाद है जो कि आपको यहाँ पर मोड ऑफ व्हीकल में टू व्हीलर ही सिलेक्ट करना होगा, क्योंकि हम मोटरसाइकिल का यहाँ पे लाइसेंस बनवा रहे हैं। तो यहाँ पर टू व्हीलर का ऑप्शन दिख रहा है, इसको ही आप जो कि सिलेक्ट करोगे और आपको सिंपली प्रोसीड टू बुक इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आप आ गए हो यहाँ पर। अब आपको चूज़ करनी होगी डेट। तो यहाँ पर जो भी ग्रीन डेट है उसमें से आप किसी भी डेट पे है जो कि टेस्ट देने के लिए RTO में जा सकते हो। तो जो भी आपको डेट प्रेफर लगे वो डेट आप है जो कि चुन सकते हो। और ध्यान रहे आपको है जो कि इस डेट पे चले जाना है, वरना आपकी एप्लीकेशन की है जो कि फ़ीस भी वेस्ट हो सकती है। तो आपकी फ़ीस लगेगी कि नहीं लगेगी आगे दोबारा आपको बताएंगे। तो जैसे ही आप डेट सेलेक्ट कर लोगे उसके बाद है जो कि टाइम सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर चार स्लॉट हमें मिल रहे हैं और जिस स्लॉट में जितने हैं जो कि व्हीकल के लिए जगह खाली है वो यहाँ पे साइड में लिखा हुआ है। तो आपको अपने टाइम के हिसाब से अपने मतलब जब भी टाइम आप प्रेफर कर रहे हो जाना तो उस टाइम को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। आपकी इच्छा होगी सुबह चले जाओ, शाम में या दोपहर में। तो जो भी टाइम स्लॉट है उससे दस पंद्रह मिनट पहले ही आपको है जो कि RTO में जाना होता है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ अपना एक टाइम जिस पे मैं जाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ उस टाइम को और उसके बाद है जो कि नीचे आपको बुक स्लॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। तो जैसे ही आप बुक स्लॉट के ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पर है जो कि आपको अपना फ़ोन पे एक ओटीपी प्राप्त होगा। जो भी आपका फ़ोन नंबर लिंक है इससे एप्लीकेशन से, उस नंबर पे एक ओटीपी सेंड करा गया होगा। तो वो ओटीपी आपको चेकआउट करना है और अपने फ़ोन में से देख के यहाँ पे आप जो कि आपको फिलअप कर देना होगा और सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा। तो आप जैसे ही सबमिट करते हो यहाँ पर देखिए आपकी डिटेल्स है जो कि ओपन हो गई हैं। यहाँ पर है जो कि सारी डिटेल्स आपको एक बार चेक कर लेनी होगी, अपनी एप्लीकेशन नंबर वगैरह और डेट टाइम और कंटिन्यू टू बुकिंग पे क्लिक कर देना होगा और आपका स्लॉट है जो कि यहाँ से बुक हो चुका है सक्सेसफुली। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो भी RTO आपने चुना है वो RTO की यहाँ पे लोकेशन भी आ रही है, एड्रेस भी आ रहा है और डेट टाइम है जो कि आपका यहाँ पर लिखा हुआ है कितने से कितने बजे तक है जो कि आपको टेस्ट देने के लिए जाना होगा, वो आपको है जो कि यहाँ पर मेंशन कर रखा है। तो जिस भी टाइम आपका दे रखा है उससे कम से कम पंद्रह बीस मिनट पहले जाएँ वहाँ पे। इस लोकेशन वाले लिंक पे आप क्लिक करोगे तो जहाँ पर भी आपका RTO है आपकी है जो कि लोकेशन ओपन हो जाएगी। कई लोगों को लोकेशन पता नहीं होती है तो आप मैप में फॉलो करके जो कि उस लोकेशन तक पहुंच सकते हो। और आपको जो कि यहाँ से अपना प्रिंट वाला ऑप्शन जो दिख रहा है, यहाँ से जो कि आपको ये driving licence slot booking का है जो कि अपॉइंटमेंट लेटर है जो कि यहाँ पर प्रिंट कर लेना होगा। और यही लेकर है जो कि और जो भी डॉक्यूमेंट लेके जाने होते हैं वो सारे डॉक्यूमेंट लेके अब आपको है जो कि RTO में चले जाना है टेस्ट देने के लिए। और इस बीच हमें ये भी पता लगा फ्रेंड्स, अगर आप slot booking में नहीं जा पाते हो, जो भी टाइम आपका था वो छूट गया है, तो आप है जो कि बिना फीस दिए भी अपनी slot booking कर सकते हो। हमने यहाँ पे किसी भी प्रकार का फीस का भुगतान नहीं करा है, फिर भी हमारा जो कि स्लॉट रीबुक हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियोस हम इस चैनल पे लाते रहते हैं। मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।